तो सभी दोस्तों का welcome है आपके अपने YouTube channel पे। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों पिछली वीडियो आपने देखी थी कि हम कापासेड़ा चौक पे गए थे, वहाँ पे Gardening shop है जहाँ आप सभी जो बागवानी करते हैं उनके लिए वहाँ पे fertilizer और Gardening टूल मिलते हैं। तो Delhi की वो सबसे सस्ती मार्केट है, वहाँ पे आपको सीडलिंग वाले पौधे भी मिल जाएंगे। तो वो वीडियो आप देख लेना, आपको पता लग जाएगा। अगर वो पिछली वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो के लास्ट में उसका लिंक दे दूंगा, तो आप जैसे ये वीडियो ख़त्म होगी तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो है हमने वहाँ से क्या क्या चीज़ें खरीदी हैं, तो थंबनेल देख के आप पहचान गए होंगे। तो चलिए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। उससे पहले आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो इसको subscribe कीजिए। दोस्तों चैनल को subscribe कर लीजिए, क्योंकि आप बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलेगी। अगर आपने चैनल subscribe नहीं किया तो आप बहुत वीडियो मिस कर देंगे। तो ज़्यादा समय ना आपका लेते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आ गए अपने fertilizer के तरफ। तो सभी दोस्तों को ऑर्गेनिक चीज़ें ज़्यादा पसंद है, केमिकल से दूर रहते हैं। तो ऑर्गेनिक के लिए सबसे अच्छा है ये नीम ऑयल। तो देख सकते हैं ये नीम कवच के नाम से आता है, ओरिजिनल नीम ऑयल है। और ये दोस्तों 100 ml है। तो यहाँ कहाँ लिखा है, ये देखिए 100 ml लिखा हुआ है। तो इसे हमें 5 लीटर में बस 5 ml डालना होता है और हफ्ते में या 15 दिन में आपको एक बार देना है। तो 200 रुपये इसकी प्राइस है, पर ये 100 रुपये में मिल जाएगा आपको। तो 100% इसमें ओरिजिनल नीम है जो। और ये देखिए प्लास्टिक के ये ग्रो बैग हैं, तो ये 150 रुपये किलो के हिसाब से वहाँ पे मिलते हैं। अगर आप अपने टेरेस गार्डन पे ज़्यादा वजन नहीं डालना चाहते तो आप इस प्रकार के बैग ले सकते हैं। दोस्तों ये नर्सरी पे भी बहुत यूज होते हैं। तो 150 रुपये किलो मिलते हैं ये, तो आप देख लीजिए। और ये देखिए ये है बॉन मील, तो 1 kg का पैकेट है। दोस्तों ऑनलाइन मैंने इसे पता किया, बहुत महंगा मिलता, पर ये 20 रुपये का है। तो आप वहाँ जाके इसको मांग सकते हैं, आपको 20 रुपये का ये बॉन मील का पैकेट 1 kg का मिलेगा। अब देखिए इधर है नीम कवच। देखिए ये है नीम खली, जो नीम का तेल निकालने के बाद जो मटेरियल बचता है उसे नीम खली कहते हैं। तो दोस्तों ये 1 kg का पैकेट है, तो ये मुझे 40 रुपये पड़ा है। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है। तो दोस्तों ये हमें अपनी जड़ों में डालना पड़ता है ताकि उसमें कोई कीड़े वगैरह ना लगे। तो ये देखिए ये दोस्तों इधर आते हैं, तो ये है देखिए सीवीड। तो दोस्तों ये जो होता है ऑर्गेनिक होता है, तो ये 100 रुपीज़ का 500 ग्राम का पैकेट है। तो दोस्तों आपको कैसी लगी हमारी वीडियो, ज़रूर इसे लाइक करके बताएं।